हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। आज बताने जा रहे हैं गाइस सिर्फ एक वायर केबल, Charging Cable जो फ़ोन का, उससे आप कैसे स्ट्रीम कर सकते हैं टू के क्वालिटी। अपन को कोई भी elgato नहीं चाहिए, अपन विदाउट elgato फोर के टू के भयंकर क्वालिटी स्ट्रीम कर सकते हैं। आप भी घबरा जाएंगे, इतनी भयंकर क्वालिटी कर देंगे अपन स्ट्रीम को। तो PC में बताते हैं आपको सबसे पहले कि कैसे ये download करनी है एप्लीकेशन। आपको सबसे पहले अपने गूगल ओपन कर लेना है यार PC में। Then उसके बाद douwan करके एप्लीकेशन का नेम है, आपको मिल जाएगा इनकी साइट। उस पर क्लिक करके आप क्लासिक वर्जन या विंडो 64 बिट कर सकते हैं download PC के लिए। अगर आपके पास मैक है तो आपको download करना पड़ेगा Mac OS and Android TV के लिए आप कर सकते हैं, मगर अपन को उससे कोई मतलब नहीं रखना है क्योंकि अपन को BGMI stream करना है। Then आपको download कर लेना है यहाँ पे विंडो 64 बिट सबसे लेटेस्ट है, क्लासिक वर्जन भी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। उसके बाद मेरे ऑलरेडी डाउनलोडेड है तो मैं आपको दिखाता हूँ क्या सीन करना है। आपको douwan पे अपने रन कर देना है, आपके ऐसे एप्लीकेशन आ जाएगा। मैंने ऑलरेडी download कर रखा है तो आपको अभी स्क्रीन पे दिख जाएगा। सबसे मेन अभी अपना ये आया नहीं है स्क्रीन, बस एक बार अपन को प्लग इन करना है फ़ोन को, then उसके बाद अपना स्क्रीन आ जाएगा। मैं उससे पहले आपको मैं सेटिंग बता देता हूँ इसकी क्या क्या करनी है आपको। जनरल में नॉर्मल है, आपको ये जो फुल स्क्रीन है ये अवेलेबल कर सकते हैं, मगर कोई दिक्कत नहीं है, इसका कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। iOS device मैं यूज़ कर रहा हूँ तो उसमें आपको फास्ट चार्जिंग कर लेनी है अवेलेबल। अगर अनेबल, अगर आपको यूँ लगता है कि यार मेरा फ़ोन डिस्चार्ज हो रहा है तो अनेबल कर देना है इसको। कास्टिंग में वीडियो प्लस ऑडियो करके ही रखना है। अगर आप सिर्फ वीडियो करके रखोगे तो आपका फ़ोन का स्क्रीन मिरर करेगा मगर ऑडियो नहीं जाएगा। रेजुलेशन में 920 बेस्ट रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। एफ पी एस 60 रखना है। अगर आप वायरलेस करना चाहते हैं तो आपका जो राउटर है वो बिल्कुल PC के पास में होना चाहिए, तो आप इन सेटिंग्स को कर सकते हो। मैं वायरलेस नहीं करता है, बहुत लैग करता है, तो मैं सिर्फ वायर यूज़ करता हूँ। एंड्रॉयड डिवाइस के लिए भी आप सेट कर सकते हो इनको, बहुत ईजी सेटअप है। वीडियो में नॉर्मली जो पहले से आ रहा है उसको करना है, कुछ भी छेड़खानी नहीं करनी है। रिकॉर्डिंग अगर आप करना चाहते हो सॉफ्टवेयर में तो ऑप्शन दिए हुए हैं इसमें। हार्डवेयर आपका ये PC शो कर देगा कि भाई क्या क्या आपके PC में सिस्टम लगे हुए हैं, शॉर्टकट हैं, एडवांस सेटिंग बिल्कुल नहीं छेड़नी है, कुछ ज़्यादा कुछ नहीं करना है अपन को। Then इस पर सेव पे क्लिक कर देना है आपको। iOS device में वीडियो प्लस ऑडियो सबसे इंपॉर्टेंट यही रहेगा, इन दोनों को करके सेव पे क्लिक कर देना है। अब मैं आपको दिखाता हूँ फ़ोन कनेक्ट करके। मेरा फेस कैम ऑफ हो जाएगा क्योंकि मैं यही फ़ोन कनेक्ट कर रहा हूँ, तो एक बार दिखाता हूँ फ़ोन कनेक्ट करते कैसे स्क्रीन मिरर करता है। ऑडियो में कोई दिक्कत नहीं आने वाला है, बहुत प्यारा ऑडियो आता है, मतलब कोई भी लैग नहीं होगा ऑडियो में। तो गाइस जैसे ही अपन प्लग इन करेंगे अपना स्क्रीन मिरर कर जाएगा। आप देख सकते हो कोई भी लेटेंसी नहीं आ रही है, बिल्कुल जीरो लेटेंसी है। ऑडियो बिल्कुल प्यारा आएगा, ऑडियो भी अभी आपको मैच करवाते हैं। कैमरा भी मैं आपको दिखा देता हूँ, यूज़ ईजी टू है, मतलब आप देख सकते हो कैसे स्क्रीन मिरर कर रहा है। एंड आपको मैं कनेक्शन भी इस फ़ोन से ही बता देता हूँ जिससे आपको कोई इशू ना रहे। आपको मेन चीज़ ये ध्यान रखनी है गाइस कि आपका जो, अ, लाइटिंग टू मैं यूएसबी यूज़ कर रहा हूँ, मेरा लाइटिंग टू यूएसबी मैंने वायर मंगाया था ऑनलाइन, आठ सौ रुपये का आ गया था। तो वो क्या है, दो मीटर का मंगाया है, जिससे एक तो आराम से अपन दूर तक फ़ोन को लेके गेम खेल सकते हैं। और आपको यार पीछे की साइड मैंने बहुत ट्राई किया, मेरे बहुत सारे इशू थे, मैं आपको पहले ही क्लियर कर देता हूँ कि अपन को जो वायर यूएसबी कनेक्ट करना है वो ये ध्यान रखना है कि आप अलग अलग पोर्ट में ट्राई करना, क्योंकि किसी में स्क्रीन हैंग हो जाता है तो आपका कौन से पोर्ट में रहेगा वो मेरे को आइडिया नहीं है। मगर मैंने पहले सामने इस वाले पोर्ट में कनेक्ट किया था, इसमें मेरे इशू आया, तो देन मैंने ये अपने पीछे वाले पोर्ट में कनेक्ट कर रखा है अपने। आप देख सकते हो वायर केबल भी अपना बहुत ही बड़ा है, मतलब कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, इसको आराम से दूर तक कर सकते हैं। और ओबीएस की सेटिंग में भी आपको स्क्रीन में बता देता हूँ। ये पहले एक बार मैं आपको इसमें गेम ऑन करके बता देता हूँ, जिससे आप लोगों को पता चले यार विदाउट एनी डिले, बिल्कुल ऑडियो बिल्कुल रियल टाइम ऑडियो है, क्योंकि जो ऑडियो आएगा वो PC में आएगा, तो आपको PC में हेडफोन लगा के आपको सुनना पड़ेगा। जो आपका ऑडियो है वो प्लेयर्स को आपके स्पीकर से जाएगा, जो फ़ोन के स्पीकर से है उसके थ्रू जाएगा। मगर आपको जो ऑडियो आपका गेम का सुनना है वो आपको PC में जैक लगानी पड़ेगी, ऑडियो जैक, देन कर सकते हो। अब लगाते हैं गाइस अपन एक अरीना, फटाफट से अरीना लगा के आपको दिखाते हैं, कोई भी डिले नहीं आएगा। कहाँ गया अरीना भाई, अरीना ही गायब कर दी है इन लोगों ने। ये रहा गाइस, चलो स्टार्ट करते हैं नए अपडेट में। पता नहीं कहाँ कहाँ लगा दी इन लोगों ने चीज़ें, आपको दिखाते हैं यार विदाउट एनी कोई डिले विले कुछ भी नहीं होना है। मैं इसको फुल स्क्रीन पे सेट कर देता हूँ, फुल कर देता हूँ इसको, जिससे आपको कोई पता चले क्वालिटी भी क्या आएगी। वैसे क्वालिटी के लिए यार मैं एक बार रुकना, आप लोगों को वो दिखाता हूँ। ये नहीं गाइज, मैं मेरा अपना जो सेट है, क्योंकि मैंने उस पर फिल्टर्स भी ऐड कर रखे हैं, तो वो उस पर ले चलता हूँ आपको। इस पर रुकना गाइज एक बार, अपने सबसे मेन होता है douwan को फिट टू स्क्रीन करना। पहले मैं इसकी साइज़ इंक्रीज़ कर देता हूँ, जिससे अपने स्क्रीन पे वो फिट हो जाए। स्ट्रीम लैब ओबीएस के अभी भी कम है, पहले मैंने ज़्यादा कर रखी थी। ये लो फुल स्क्रीन पे लिया है गाइज, अभी भी ठीक है, अब बेटर है, कोई दिक्कत नहीं है।
Killing spree for the blue team!
फिक्स तो नहीं करा पर कोई नहीं, आपको वैसे भी साउंड सुनना है एंड स्क्रीन स्ट्रीम क्वालिटी देखनी है बिल्कुल। यहाँ पे गाइज आप देख सकते हो साउंड में कोई भी डिले नहीं आने वाला है। गेम प्ले पे ध्यान मत देना, मैं बिना हेडफोन आपको सिर्फ बताने के लिए दिखा रहा हूँ। बाकी आपका भाई पता ही है गोड गेम प्ले है, बोट प्लेयर आए हैं सामने की साइड, तो इतना कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। बिल्कुल ही हल्के प्लेयर आए हैं, पागल प्लेयर है बिल्कुल नेक्स्ट लेवल वाले, क्राउच करके मार रहा है, शर्म नहीं आ रही इसको। तो गाइज आप देख सकते हैं साउंड में कोई भी यहाँ पे डिले नहीं है। तो एक बार फ़ोन को रखते हैं एंड बाकी आपको चीज़ें बता देते हैं इसके बारे में, क्या क्या आपको मेन चीज़ें ध्यान रखनी है।
Killing spree for the blue team!
साउंड वाउंड में कोई इशू नहीं आएगा, पर आपको ये वायर का ध्यान रखना है। आपको चाहिए लाइटिंग टू यूएसबी, या अगर आपके पास एंड्रॉयड है then C type to USB, उसको कनेक्ट कर लेना है।
The blue team is in the lead.
आपके PC के जो भी पेन ड्राइव पोर्ट हैं उसमें अलग-अलग में ट्राई करना, कभी कभार किसी पोर्ट में इशू आ जाता है। और अगर आपके पास दो आईफोन है, आप लोग बार-बार दूसरे फ़ोन को कनेक्ट मत करना कि आपका ये डिस्चार्ज हो गया, मैंने आईफोन 11 लगा लिया, सॉफ्टवेयर में इशू आ जाता है, रिबूट करना पड़ता है, बहुत दिक्कत है।
The blue team is unstoppable!
तो आपको सिर्फ एक ही फ़ोन पे रखना है। एंड गाइस आपके ड्राइवर भी ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाएंगे जैसे आप प्लग इन करेंगे अपना डिवाइस Charging cable से PC पे, तो आपके ड्राइवर इंस्टॉल हो जाएंगे। आपके पास ऑप्शन आएगा PC पे इंस्टॉल करने का, रीस्टार्ट करना PC को एंड then plug in करना, आपका स्क्रीन मिरर होना चालू हो जाएगा। कोई भी इशू नहीं आएगा इतना। अगर फिर भी कोई इशू आता है तो यार कमेंट सेक्शन में आप पूछ लेना, कोई मिस कर दी हो मैंने चीज़। douwan ऐप का नेम है, आप download कर सकते हैं गूगल से और बहुत ईजी टू यूज़ है। elgato की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि elgato से भी बढ़िया स्ट्रीम क्वालिटी होता है। अब आपको स्ट्रीम लैब OBS में मैं बता देता हूँ क्या क्या सेटिंग करनी पड़ेगी जिससे आपको कोई इशू ना रहे। आपको सबसे पहले douwan को यहाँ पे ऐड कर लेना है, प्लस करके, इतना तो आपको आता ही होगा। तो आपको सिंपल सा इसमें douwan का एप्लीकेशन का सोर्स ऐड करना है, फिर आपका स्क्रीन डायरेक्ट मिरर हो जाएगा। जैसे ये मैंने कर रखा है, स्क्रीन मिरर हो जाता है। आपको जो भी ओवरले करना है, Streamlab OBS easy to use है। अगर आपको नहीं आइडिया तो आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो, बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे कैसे एप्लीकेशन मतलब कैसे सोर्स ऐड किए जाएं, बहुत ईजी रहेगा। अगर फिर भी कोई इशू हो तो यार कमेंट सेक्शन ओपन है, आप लोग बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो, क्योंकि मेरे को बहुत प्रॉब्लम आ रही थी यार कि elgato के बिना कैसे स्ट्रीम करें, पंद्रह पंद्रह हज़ार के elgato आते हैं। बहुत ही सिंपल वे है और ऐसा नहीं है कि इससे कोई क्वालिटी डिक्रीज़ होगी, बल्कि उससे इंक्रीज़ ही क्वालिटी मिलेगी आप लोगों को। बस थोड़े से फ़िल्टर ऐड करने पड़ेंगे, फ़िल्टर्स ऐड करके आप उसको थोड़ा सा इन्हेंस कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर वीडियो से हेल्प मिली है तो यार वीडियो को लाइक करना एंड सब्सक्राइब द चैनल. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।